Hello everyone, welcome back to my channel skillark. मैं हूं प्रियंका और जो आज की हमारी क्लास रहेगी इस क्लास में Exercise 4.2 हम स्टार्ट कर रहे हैं। सो Exercise 4.2 में क्या बोला जा रहा है देखते हैं हम। सो Exercise 4.2 में हमको बोला जा रहा है using the property of determinants and without expanding in exercise 1 to 7 prove that. तो यहाँ पर हमको 1 से लेकर 7 तक के जो क्वेश्चन हैं यानी जो डिटर्मिनेंट हैं उनको हमको प्रूव करना है, लेकिन यहाँ पर हमको बोला गया है using the property of determinants. तो जो प्रॉपर्टी ऑफ डिटर्मिनेंट है वो हम देख चुके हैं पिछले वीडियो में, इसलिए पिछला वीडियो जरूर देख लीजिएगा, इसकी लिंक ऊपर आपको मिल जाएगी। बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Chapter-wise playlist की लिंक मैंने मेंशन कर दी है, तो वहां से आप आसानी के साथ कोई भी चैप्टर देख सकते हैं। ठीक है, तो प्रॉपर्टी ऑफ डिटर्मिनेंट का यहाँ पर यूज होगा, इसीलिए पिछला वीडियो जो है वो जरूर देख लीजिएगा आप। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं हम यहाँ पर। तो पहला क्वेश्चन हमने यहाँ पर लिखा हुआ है ये, इसको प्रूव करना है कि दिस इक्वल टू दिस। <clears throat> अब अगर प्रॉपर्टी ऑफ डिटर्मिनेंट आपने देखा है तो आपको ये पता होगा कि अगर इस डिटर्मिनेंट को हमको जीरो के इक्वल लाना है तो कंडीशन क्या रहेगी कि या तो कोई दो रो या दो कॉलम आइडेंटिकल हो जाएं, ठीक है, या फिर पूरी की पूरी एक रो या एक कॉलम हमारा जीरो हो जाए। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहली चीज़ तो ये कि यहाँ पर आप इसको दो तीन तरीके से सॉल्व कर सकते हैं। एक तो ये कि मैंने आपको प्रॉपर्टी नंबर 5 में बताया था कि कोई भी कॉलम या फिर कोई भी रो के एलिमेंट्स अगर दो एलिमेंट के सम के फॉर्म में है तो हम इस डिटर्मिनेंट को दो डिटर्मिनेंट के सम के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो वो चीज़ हम कर सकते हैं कि यहाँ पर आप ये कॉलम देख रहे हैं, ठीक है, ये पूरा का पूरा है ना, तो इसको हम दो डिटर्मिनेंट में लिख सकते हैं। कैसे? सबसे पहले देखिए ये है एक्स वाई जेड, तो एक्स के साथ ए एक्स अलग लिख लेंगे, वाई के साथ बी वाई, जेड के साथ सी जेड, ऐसा कर सकते हैं। तो चलिए करते हैं सबसे पहले तो, तो X Y Z as it is, A B C as it is, X Y Z के साथ इनको लिख देंगे, बीच में लगाया प्लस, ठीक है। अब दूसरा डिटर्मिनेंट कैसे बनाएंगे, ए बी सी के साथ बना लेंगे, तो X Y Z A B C as it is, और तीसरा वाला आ जाएगा ए बी सी, ठीक है। तो हमने प्रॉपर्टी नंबर 5 में ये पढ़ा था कि कोई भी रो या किसी भी कॉलम या फिर सारे के सारे एलिमेंट दो टर्म या दो से ज़्यादा टर्म के सम के फॉर्म में है तो हम उनको उतने ही डिटर्मिनेंट के सम के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो यहाँ दो टर्म के सम था इसलिए दो डिटर्मिनेंट में हमने इसको लिख लिया। अब यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कॉलम 1 कॉलम 3 आइडेंटिकल है तो इसकी वैल्यू हो गई 0। यहाँ पर कॉलम 2 और कॉलम 3 आइडेंटिकल है इसलिए इसकी वैल्यू हो गई 0, और 0 प्लस 0 क्या हो गया 0। तो यहाँ पर आपको लिखना है column 1 and column 3 are identical, यहाँ पर, और यहाँ पर क्या है, column two and column three are identical, ठीक है। तो ये भी जीरो हो गया, ये भी जीरो हो गया, जीरो प्लस जीरो जीरो, तो ये हो गया प्रूफ। एक तरीका ये है, तो इसको अगर आपको नोट करना है तो आप नोट कर लीजिए वीडियो को पॉज करके। एक तरीका और है, वो भी मैं बता ही देती हूँ आपको। सो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि जो आपका थर्ड कॉलम है, थर्ड कॉलम में क्या है, एक्स प्लस ए, और ये एलिमेंट पहला वाला जो एलिमेंट है ये आपके पहले कॉलम में है, दूसरा वाला एलिमेंट दूसरे कॉलम में है, ठीक है। सेम यहाँ पर भी है कि y प्लस बी है तो यहाँ y है, यहाँ b है, यहाँ z प्लस सी है तो यहाँ z है और यहाँ c है। कहने का मतलब ये है कि अगर किसी एक कॉलम में हम दोनों कॉलम को ऐड कर दें, ऑपरेशन अप्लाई कर रहे हैं कि हम कॉलम वन के लिए कर रहे हैं, कॉलम वन में हम क्या कर रहे हैं, कॉलम वन और कॉलम टू को ऐड कर रहे हैं, तो कॉलम वन प्लस कॉलम टू, ठीक है। तो ध्यान दें कॉलम वन में ही करना है, कॉलम टू और कॉलम थ्री एज इट इज रहेगा, तो कॉलम टू को एज इट इज लिख दीजिए आप, कॉलम थ्री को भी एज इट इज लिख दीजिए, x plus A Y plus B Z plus C, clear. अब कॉलम वन में हम क्या कर रहे हैं, कॉलम वन और कॉलम टू को ऐड करके लिख रहे हैं, तो कॉलम वन ये रहा, कॉलम टू ये रहा, एलिमेंट ऐड करके लिख दो x plus A Y plus B Z plus C, ठीक। अब यहाँ पर क्या हुआ, कॉलम वन और कॉलम थ्री आइडेंटिकल हो गए, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे since column one and column three are identical, identical मतलब सेम। तो ये थर्ड प्रॉपर्टी हमारी कि कोई भी दो रो या दो कॉलम अगर सेम दिखते हैं, दिखने में सारे के सारे एलिमेंट सेम हों, तो उस कंडीशन में सारे के सारे एलिमेंट मतलब करस्पॉन्डिंग एलिमेंट, इसका करस्पॉन्डिंग ये है तो इसके सिमिलर ये होना चाहिए, इसके सिमिलर ये होना चाहिए, इसके सिमिलर ये होना चाहिए। तो इस कंडीशन में जो हमारा डिटर्मिनेंट होता है उसकी वैल्यू हो जाती है जीरो। तो ये भी हो गया, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर वन हमारा हो गया है। अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। तो इसको अगर आपको नोट करना है तो आप कर लीजिए। तो यहाँ पर ये हमारा क्वेश्चन नंबर टू, इसमें भी हमको प्रॉपर्टी ऑफ डिटर्मिनेंट का यूज करके प्रूव करना है कि दिस इक्वल टू जीरो, ठीक है। तो अब आप एक चीज़ देखें कि अगर इसमें आप देखें ये है ए माइनस बी, फिर ये है बी माइनस सी, फिर ये है सी माइनस ए, पहली रो के एलिमेंट देखें, फिर दूसरे रो के B minus C, C minus A, A minus B. कहने का मतलब ये है कि हैं सारे के सारे सेम एलिमेंट, बस कुछ जैसे यहाँ पर है ए माइनस बी, यहाँ बी माइनस सी, यहाँ सी माइनस ए, इसका ए माइनस बी यहाँ है, सी माइनस ए यहाँ है, बी माइनस सी यहाँ है। कहने का मतलब ये है कि अगर हम किसी एक कॉलम में इन सभी को ऐड करके लिख दें, ठीक है, तो ये सभी कैंसिल हो जाएंगे। क्यों? क्योंकि बीच में माइनस है इनके। तो हम क्या कर रहे हैं, सारे के सारे जो कॉलम है, कॉलम वन, कॉलम टू और कॉलम थ्री को ऐड कर रहे हैं। देखो कॉलम वन की जगह पे कर रहे हैं, कॉलम टू और कॉलम थ्री को कुछ भी नहीं कर रहे हैं। हम क्या कर रहे हैं, कॉलम वन की जगह पे कॉलम वन, कॉलम टू और कॉलम थ्री को ऐड करके लिख रहे हैं, बस। किसकी जगह पे? कॉलम वन की जगह पे। बाकी column two, column three as it is. तो कॉलम वन की जगह पे हमने क्या किया, A minus B plus B minus C plus C minus A, ये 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 ऐड करके लिख दिया। अब इन तीनों को लिखेंगे B minus C plus C minus A plus A minus B, यहाँ पर C minus A plus A minus B plus B minus C. बाकी आपका column two as it is है, column three as it is है, ठीक है। तो ऑपरेशन हमने अप्लाई किया यहाँ पर कि कॉलम वन में हमने क्या लिखा, column one, column two, column three को ऐड करके लिख दिया, ठीक। अब आप देखें प्लस ए से माइनस का ए कैंसिल, माइनस बी से प्लस का बी कैंसिल, माइनस सी से प्लस का सी कैंसिल, प्लस बी से माइनस का B cancel, minus C plus C, minus A plus A, plus C minus C minus A plus A minus B plus B. तो अब आप देख रहे हैं कि आपका पहला का पहला जो कॉलम है पूरा क्या हो गया, ज़ीरो। ये बचा B minus C, C minus A, A minus B और यहाँ पर C minus A, A minus B और बी माइनस सी। तो अगर हमारा एक भी कॉलम या फिर एक भी रो पूरी की पूरी ज़ीरो हो जाती, सारे के सारे एलिमेंट ज़ीरो, मतलब इसकी वैल्यू ज़ीरो, क्लियर, ठीक है। क्योंकि आप देखें अगर आप इसको एक्सपेंड करते हैं तो अगर मान लीजिए सीधी सी बात है कि सबसे ज़्यादा ज़ीरो जिसमें रहेंगे उसी के अलोंग करते हैं, ठीक है। तो इसका करेंगे तो इसके मल्टीप्लाई में जो आएगा ज़ीरो, फिर इसके मल्टीप्लाई में भी जो आएगा ज़ीरो, इसके मल्टीप्लाई में भी जो आएगा वो ज़ीरो। तो ये क्या आ गया आपका ज़ीरो। क्यों? क्योंकि कॉलम वन आपका हो गया ज़ीरो, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टू भी हमारा कंप्लीट हो गया है। अब हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री। सो यहाँ पर ये हमारा next question, question number three, इसको भी हमको प्रॉपर्टी ऑफ डिटर्मिनेंट से प्रूव करना है कि दिस इक्वल टू ज़ीरो, तो ज़ीरो लाना है। तो अब यहाँ पर देखें ज़ीरो लाने के लिए हम क्या कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये कि अब यहाँ पर ये जो दो कॉलम है इनमें सारी छोटी छोटी वैल्यू है, ये कॉलम है, ये बड़ी वैल्यू है। कहने का मतलब ये है कि ये किसी ना किसी नंबर का मल्टीपल हो सकते हैं। तो करके देखते हैं हम यहाँ पर। तो देखिए हमने क्या किया, रफली हम करके देखते हैं। तो अगर सेवन से हम मल्टीप्लाई करते हैं किसी भी नंबर में तो सिक्सटी फाइव आएगा क्या? नहीं आएगा, सिर्फ सेवन नाइन ज़ार सिक्सटी थ्री तक रह जाएगा। एट से करके देखते हैं तो एट नाइन ज़ार सेवेंटी टू तक आएगा इसके करस्पॉन्डिंग, और नाइन नाइन ज़ार एटी वन तक आ रहा है। अब आप देखें इनमें और इनमें डिफरेंस कितने का आ रहा है। अगर 63 में आप 2 ऐड कर दें तो 65 हो जाएगा, 75 में 3 ऐड कर दें तो 75 हो जाएगा, और 81 में अगर आप 5 ऐड कर दें तो 86 हो जाएगा, ठीक है। और ये एलिमेंट आप देखो, ये एलिमेंट आपको कहाँ मिल रहे हैं, आपके पहले कॉलम में मिल रहे हैं, ठीक। अगर ये नंबर हमको चाहिए तो हमने टू थ्री फाइव ऐड कर दिया। कहने का मतलब क्या हुआ कि हम इनको ब्रेक तो कर सकते हैं, तो कर लेते हैं। तो 65 को हम लिख सकते हैं 63 प्लस टू, हमारा काम भी बन जाएगा, ठीक है। तो हमने क्या किया, पहली रो एज इट इज़ लिख दी टू थ्री फाइव, सॉरी पहला कॉलम एज इट इज़, दूसरा कॉलम भी एज इट इज़, तीसरे कॉलम में 65 को हमने लिख दिया 63 प्लस टू, दूसरे को हमने लिख दिया 72 प्लस थ्री, तीसरे को हमने लिख दिया 81 प्लस फाइव।
हमने इनको ब्रेक कर दिया। कैसे? हमने देखा कि हाँ भाई, ये जो हमारा कॉलम है इसके नंबर के मल्टीपल में आ रहे हैं ये, बट कुछ नंबर को ऐड करने पे, और जो नंबर है वो हमारे पहले कॉलम में है, तो इनका मल्टीप्लाई करना है हमको, ठीक है, और इनको हमने ऐड करा, ठीक है। तो ये आपको रफली करना है, ठीक है। समझ में आ गई बात। अब देखें, अब हमने प्रॉपर्टी नंबर फिफ्थ में क्या पढ़ा था कि अगर कोई भी एक कॉलम या फिर कोई भी एक रो या फिर सारे के सारे एलिमेंट कोई दो टर्म या तीन टर्म या ज़्यादा टर्म के सम के फॉर्म में है तो हम उनको उतने ही डिटर्मिनेंट के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो यहाँ पर दो टर्म के सम के फॉर्म में है, मतलब दो डिटर्मिनेंट के फॉर्म में हम इसको लिख सकते हैं। चलिए लिख देते हैं। तो 63 के साथ लिखेंगे सेवन टू को, two seven sixty three, three eight seventy two, eight seventy two, five nine eighty one, plus है बीच में प्लस लगा दीजिए। अब टू के साथ लिखेंगे सबको, तो ये हमने लिखा टू सेवन टू, थ्री के साथ थ्री एट थ्री, फाइव के साथ फाइव नाइन फाइव। क्लियर, समझ में आ गई बात, है ना। फिफ्थ प्रॉपर्टी का यूज हुआ है, यहाँ पर हम लिख देते हैं यूजिंग फिफ्थ प्रॉपर्टी, ठीक है। फिफ्थ प्रॉपर्टी का यूज करके दो टर्म के सम के फॉर्म में था ये कॉलम, तो हमने क्या किया, इनको दो डिटर्मिनेंट के फॉर्म में लिख दिया। अब इस वाले डिटर्मिनेंट में आपको क्या दिख रहा है कि आपका पहला कॉलम और दूसरा कॉलम, और सॉरी तीसरा कॉलम आइडेंटिकल है, कॉलम वन और कॉलम थ्री आइडेंटिकल है, मतलब इसकी वैल्यू हो गई जीरो। यहाँ पर आते हैं, हमने क्या देखा था कि अगर कोई भी कॉलम, दो कॉलम या फिर कोई भी दो रो के करस्पॉन्डिंग एलिमेंट अगर प्रपोर्शनल हैं, प्रपोर्शनल हैं तो उस कंडीशन में वो क्या हो जाएगा, जीरो। या फिर आप इसमें एक काम कर सकते हैं, दोनों चीज़ें कर सकते हैं। ये चीज़ मैंने जब आपको प्रॉपर्टी समझाई थी तब भी बताया था कि यहाँ देखो सेवन नाइन ज़ार सिक्सटी थ्री, एट नाइन ज़ार सेवेंटी टू, नाइन नाइन ज़ार एटी वन, तो सेम प्रपोर्शन में है। कहने का मतलब ये है कि अगर सेवन अपॉन सिक्सटी थ्री करते हैं तो वन अपॉन नाइन आएगा, एट अपॉन सेवेंटी टू करते हैं तब वन अपॉन नाइन आएगा, और नाइन अपॉन एटी वन करते हैं तब वन अपॉन नाइन आएगा, ठीक है। यानी रेशो जो है दो इधर पे सभी का वो सेम आ रहा है, यानी प्रपोर्शनल है ये। तो उस कंडीशन में हम डायरेक्ट लिख सकते हैं कि ये क्या हो जाएगा, जीरो, ठीक। एक चीज तो ये हो गई, और दूसरी चीज क्या है, यहाँ पर ये कर सकते हैं आप two three five seven eight nine, और ये हो जाएगा सेवन नाइन ज़ार सिक्सटी थ्री और एट नाइन ज़ार सेवेंटी टू और नाइन नाइन ज़ार एट्टी वन। अब क्या कर सकते हैं आप, कोई भी एलिमेंट अगर पूरे कॉलम में सेम है तो हम उसको कॉमन ले सकते हैं, ठीक है, लेकिन मल्टीप्लिकेशन में। तो सेवन के मल्टीप्लिकेशन में भी नाइन है, एट के मल्टीप्लिकेशन में भी नाइन है, नाइन के मल्टीप्लिकेशन में भी नाइन है, मतलब ये पूरा का पूरा नाइन बाहर कॉमन आ जाएगा, ठीक है, ये तो पूरा हो गया जीरो, ठीक। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, column one and column three are identical, दो कॉलम सेम है यहाँ पर, इसीलिए इसकी वैल्यू हो गई जीरो। आगे सॉल्व करते हैं यहाँ पर, यहाँ सभी जगह से आपने नाइन कॉमन लिया, या फिर आप इतना नोट कर लीजिए, इसकी अगली स्टेप में यहीं कहीं कर देती हूँ, ठीक है, इतना नोट कर लीजिए वीडियो को पॉज करके। देखिए अब मैं नाइन कॉमन ले रही हूँ, तो ये नाइन यहाँ से गया सभी जगह से, तीनों जगह से, है ना, पूरे कॉलम थ्री में से नाइन आया बाहर कॉमन। अब आप देख लो कॉलम टू और कॉलम थ्री आइडेंटिकल है, seven seven eight eight nine nine, तो इस कंडीशन में भी इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। तो nine into zero zero plus zero क्या आ गया, जीरो, तो ये आ गया हैंस प्रूव्ड, खत्म। तो इसको हमको जीरो प्रूव करना था कि इसकी वैल्यू जीरो होगी, तो हमने यहाँ पर क्या किया, हमने सबसे पहले देखा कि नाइन का मल्टीप्लाई करने पे हमको जो वैल्यू मिल रही है, लेकिन उसमें अगर टू ऐड करते हैं तब जाके हमको ये मिल रहा है, तो हमने इनको ब्रेक कर लिया, ब्रेक करा, ठीक है, फिर दो डिटर्मिनेंट के फॉर्म में लिखा क्योंकि दो टर्म के सम के फॉर्म में था कॉलम नंबर थ्री, फिर इस तरीके से आगे सॉल्व कर लिया। अब इसका एक तरीका और सॉल्व करने का आप वैसे भी कर सकते हैं, तो सबसे पहले आप इसको नोट कर लीजिए, फिर मैं आपको बता देती हूँ। तो एक तरीका और ऐसे भी आप सॉल्व कर सकते हैं, तो जो जो चीज़ें मेरे दिमाग में आते जा रही हैं मैं आपको तुरंत बताते जा रही हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए कि आप ऐसे भी कर सकते हैं, ऐसे भी कर सकते हैं, किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका क्या हो सकता है, ठीक है। तो देखिए अब यहाँ पर अभी मैंने आपको बताया कि ये वाला जो आपका कॉलम है इसमें सिक्सटी थ्री आ रहा है, सेवन नाइन ज़ार सिक्सटी थ्री करने पे, और एट नाइन ज़ार सेवेंटी टू आ रहा है, और नाइन नाइन ज़ार आ रहा है एटी वन, ठीक है। तो अगर सिक्सटी फाइव में से हम टू माइनस करते हैं तब हमको सिक्सटी थ्री मिलेगा, और ये जो नंबर है हमारा सेवेंटी फाइव, इसमें से थ्री माइनस करने पे सेवेंटी टू मिल रहा है, और एटी सिक्स में से फाइव माइनस करने पे एटी वन मिल रहा है। कहने का मतलब ये है कि ये जो एलिमेंट है आपके, अब देखें आप वहाँ पर हमने कैसे ब्रेक किया था, यहाँ पर हम अलग तरीके से ब्रेक करेंगे कि अगर कॉलम थ्री में से आप कॉलम वन को माइनस कर दें तो ये वैल्यू आपको मिल जाएंगी। कॉलम थ्री में से कॉलम वन को अगर हम माइनस कर दें तो हमको ये वैल्यू मिल जाएंगे sixty three, seventy two, eighty one. तो बस यहाँ पर हम यही करेंगे कि हम कॉलम थ्री के लिए कर रहे हैं, कॉलम थ्री में हम क्या कर रहे हैं, कॉलम थ्री में से माइनस कर रहे हैं कॉलम वन को, कॉलम थ्री में से कॉलम वन को माइनस कर रहे हैं, ठीक। तो चलिए करते हैं। बाकी कॉलम वन और column two as it is, तो column one as it is लिख लिख दीजिए two three five seven eight nine. अब कॉलम थ्री में हम कर रहे हैं, कॉलम वन में से कॉलम थ्री में से column one minus, sixty five minus two sixty three, seventy five minus three seventy two, eighty six minus five eighty one.
तो ये चीज़ें हम कर कैसे रहे हैं ये मैंने आपको रफली बताया कि आपको इस तरीके से थोड़ा बहुत कुछ रफली कैलकुलेट करना होगा। ठीक, इतनी बात आ गई समझ में। चलो अब आगे देखें तो अब बस सिंपल ही हो गया है। पहला कॉलम आप एज इट इज लिख दीजिए टू थ्री फाइव, ये हो गया सेवन एट नाइन, इसको हम क्या लिख सकते हैं, सेवन नाइन ज़ार सिक्सटी थ्री और एट नाइन ज़ार सेवेंटी टू, एटी वन को लिख सकते हैं नाइन नाइन ज़ार एटी वन। अब आप देख रहे हैं जो कॉलम नंबर वन है उसमें नाइन कॉमन, कॉलम नंबर थ्री में नाइन कॉमन आ रहा है। तो हम किसी भी कॉलम में अगर सेम नंबर है, पूरे के पूरे एलिमेंट में होना चाहिए, लेकिन पूरा का पूरा कॉलम है, सभी जगह नाइन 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 कॉमन आ रहा है, हमने नाइन कॉमन ले लिया, बचा क्या, two three five seven eight nine seven eight nine. ठीक है, तो column two and column three are identical, column two and column three are identical. Identical है मतलब इसकी वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी, बाहर नाइन था, डिटर्मिनेंट की value zero, nine into zero zero, खत्म, हैंस प्रूव्ड। ठीक, तो एक ये तरीका भी हो सकता है, तो वो आपकी चॉइस है आपको कैसे करना है। तो यहाँ पर हमने प्रॉपर्टी नंबर थ्री लगाया, आइडेंटिकल वाली प्रॉपर्टी नंबर थ्री। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर थ्री भी हमने दो तरीके से देख लिया, इसको अगर आपको नोट करना है तो आप कर सकते हैं। अब हम देखेंगे next question, question number four. So next question है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, इसमें भी वही जो प्रॉपर्टी ऑफ डिटर्मिनेंट है उसका यूज़ करना है। तो यहाँ पर देखें इसको, इसको भी हमको लाना है ज़ीरो, यानी प्रूव करना है कि इसकी वैल्यू जो है वो ज़ीरो है। तब आप देखें कि जो आपका पहला कॉलम है वो वन है, ठीक है, दूसरा कॉलम है B C C A A B, तीसरा कॉलम है ए बी प्लस सी। तो सबसे पहले हम इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लेते हैं, ए का मल्टीप्लाई अंदर कर देते हैं, यहाँ बी का और यहाँ सी का। तो वन बी सी, ए का मल्टीप्लाई करते हैं तो हो जाएगा A B plus A C, one C A, B का multiply B C plus B A, B A या फिर ए बी, ठीक, फिर वन ए बी तो ये हो जाएगा C into A A C, C into B B C. ठीक है, तो सबसे पहले तो हमने ब्रैकेट ओपन करके मल्टीप्लाई कर दिया। अब आप ये देखें कि एक कॉलम हमारा पूरा वन है, हम यहाँ पर एक और कॉलम वन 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 का ला सकते हैं। कैसे, देखो आप, ये ए बी, ये बी सी, ये ए सी। अगर कॉलम टू और कॉलम थ्री को आप देखें तो सारे के सारे एलिमेंट सेम हैं, सारे के सारे एलिमेंट सेम है, बस इधर उधर हैं। तो हम क्या कर सकते हैं, किसी भी एक कॉलम की जगह पे, आप चाहें तो कॉलम टू में कर लीजिए, चाहे तो कॉलम थ्री में कर लीजिए, कहीं पर भी कर लीजिए। चलो कॉलम टू में कर लेते हैं कि कॉलम टू में हमने क्या किया कि कॉलम टू में हम कॉलम थ्री को ऐड कर देते हैं। ये पूरा पूरा कॉलम टू, ये पूरा का पूरा column three, column two, column three, तो कॉलम टू में हम कॉलम थ्री ऐड कर देते हैं। चलो कर देते हैं।
कॉलम वन की कोई बात नहीं हो रही है, कॉलम वन को एज इट इज लिख दो, one one one. Column two में काम कर रहे हैं हम और कॉलम थ्री में कोई काम नहीं हो रहा है। देखो कॉलम टू में हो रहा है सारा का सारा, कॉलम टू की जगह पे हम ये लिख रहे हैं, कॉलम थ्री में तो कुछ नहीं हो रहा, तो कॉलम थ्री को एज इट इज लिख दो। तो हम लिख देते हैं यहाँ पर A B plus A C, B C plus A B, A C plus B C. ठीक है, तो कॉलम वन और column three as it is काम हो रहा है कॉलम टू में, तो कॉलम टू में करते हैं, कॉलम टू और कॉलम थ्री को ऐड करेंगे, इसको और इसको ऐड कर देते हैं। तो बी सी में A B plus A C add होगा तो ये क्या हो जाएगा, B C plus A B plus A C. C A में ये दोनों ऐड हो जाएंगे तो C A plus B C plus A B, यहाँ पर ए बी में ऐड हो जाएंगे A B plus A C plus B C. ठीक है, तो देखो A B B C A C, A B B C A C, A B B C A C, same है बिल्कुल। ठीक है, तो थोड़ा सा और अरेंज कर लेते हैं ताकि और हमको दिक्कत ना हो। तो A B plus B C plus C A, सब जगह थोड़ा सेम ऑर्डर करके लिख लेते हैं क्योंकि सभी प्लस में तो हैं ही। और ये A B plus A C as it is, यहाँ पर one as it is, A B B C C A, A B plus B C plus C A, यहाँ पर भी A B plus B C plus C A, और यहाँ पर अपना B C A B as it is, A C B C as it is. अब आप देखिए आपका कॉलम नंबर टू, सारे के सारे जो वैल्यू है वो सेम है, कॉमन ले सकते हैं, ले लेते हैं। ठीक है, सारे की सारी वैल्यू सेम है, तो कॉलम टू से हम कॉमन ले रहे हैं। कॉलम टू से हमने कॉमन लिया A B plus B C plus C A, common ले लिया। अब बचा क्या डिटर्मिनेंट के अंदर, तो पहला जो कॉलम है वो तो as it is one one one. अब दूसरे कॉलम से सारी की सारी वैल्यू चली गई तो क्या बचेगा, वन वन वन। तीसरा column as it is A B plus A C B C plus A B और ए सी प्लस बी सी। अब आप क्लियरली देख पा रहे हैं कि कॉलम वन और कॉलम टू आइडेंटिकल हैं। ठीक है, तो बात खत्म, इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो। तो सिंस बाय प्रॉपर्टी थ्री, थर्ड वाली जो प्रॉपर्टी है उसमें क्या है, दो अगर कॉलम या दो रो आइडेंटिकल है उसकी value zero. Column one and column two are identical, so A B plus B C plus C A as it is, इसकी वैल्यू हो गई ज़ीरो, तो ये आ गया ज़ीरो, हैंस प्रूफ, खत्म क्वेश्चन नंबर 4। ठीक, क्लियर, समझ में आ गई बात? तो नोट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। अब हम देखेंगे question number 5। So next question, question number 5। अब इसमें अभी तक 4 क्वेश्चन किए, उनमें हमको 0 प्रूव करना था, बट यहाँ पर अब कुछ और लाना है हमको, दिस इक्वल टू दिस, ये हमको प्रूव करना है। तो वही हम एल एच एस लेकर चलेंगे, टेकिंग एल एच एस आपको लिखना है। अब यहाँ पर आप एक चीज़ देखें, सबसे पहले तो हमको लाना क्या है, जो प्रूव करना है उसमें लाना क्या है, सबसे पहले तो बाहर हमको 2 चाहिए। कहने का मतलब ये है कि कोई भी रो या कोई भी कॉलम को हमको इस तरीके से बनाना होगा जिससे कि पूरी की पूरी रो या पूरे के पूरे कॉलम में क्या आ जाए 2, और हम उसको बाहर निकाल सकें, पहली चीज़। तो यहाँ पर आप देखें, ये आपकी है रो 1, ये रो 2 और ये रो 3, ठीक है। तो रो 1 में अगर हम रो 2 ऐड करेंगे तो हमको क्या मिलेगा, दो सी मिल जाएंगी, लेकिन ए और बी एक ही मिलेगा, ठीक है। और रो 1, रो 2 और रो 3 अगर तीनों को ऐड कर देते हैं तो देखो बी और बी, दो बी मिल जाएंगी, दो सी मिल जाएंगी, दो ए मिल जाएंगे। यहाँ पर देखें तो टू क्यू हो जाएगा, टू पी हो जाएगा, टू आर हो जाएगा, यहाँ से भी 2 कॉमन आ जाएगा। बस देखिए, तो मेन काम हमारा क्या है, सबसे पहले तो ये 2 बाहर लाना। तो हम क्या कर रहे हैं कि किसी भी एक रो की जगह पे आप कर लीजिए, तो हम रो 1 की जगह पे कर रहे हैं। रो 1 में हम क्या कर रहे हैं, रो 1, रो 2 और रो 3 तीनों को ऐड कर दे रहे हैं, ठीक है। स्टार्टिंग में सबसे पहला काम हम यही कर लेते हैं, हालांकि आप चाहें तो दूसरे तरीके से भी हम इसको कर सकते हैं, लेकिन सबसे पहले हमने क्या करा, 2 हम लाना चाह रहे हैं, तो हमने क्या किया, रो 1 और रो 2 को अगर ऐड कर रहे हैं तो सी तो 2 मिल रही है, लेकिन ए और बी अकेले ही रह जा रहे हैं, इसलिए हमने, अ, जो अपनी रो 1 है, रो 2 है, रो 3 तीनों को ऐड कर रहे हैं हम। तो यहाँ पर भी दो ए, दो बी, दो सी मिल रहे हैं, यहाँ पर पी क्यू आर दो दो मिल रहे हैं, यहाँ पर एक्स वाई जेड दो दो मिल रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहला काम रो 1 में हम कर रहे हैं, ठीक है। चलिए करते हैं। तो अगर तीनों को आप ऐड करते हैं, इसको, इसको और इसको, तो मैं आपको रफली बता देती हूँ कि ये हो जाएगा B plus C plus C plus A plus A plus B, क्योंकि हमारे पास इतनी जगह नहीं है। अगर इन तीनों को अपन ने ऐड करा तो दो सी हो जाएंगी, दो बी हो जाएंगी, दो ए हो जाएंगे, तो ये क्या हो जाएगा two A plus B plus C हो जाएगा। तो हमने यहाँ लिख दिया two A plus B plus C, clear. अब इन तीनों को अगर ऐड करते हैं, क्योंकि रो 1 में रो 2 रो 3 तीनों ऐड कर रहे हैं रो 1 की जगह पे, अगर इन तीनों को ऐड करते हैं तो ये क्या हो जाएगा Q plus R plus R plus P plus P plus Q. तो दो आर हो गए, दो क्यू हो गई, दो पी हो गई, तो two P plus Q plus R हो जाएगा। लिख लेते हैं two P plus Q plus R, ठीक। अब इसकी बात करते हैं तो यहाँ पर दो एक्स हैं, दो वाई हैं, दो जेड हैं, तो ये हो जाएगा two X plus Y plus Z, clear. Row 1 में करना है, ठीक। बाकी row 2 row 3 as it is.
ठीक, तो अब आप देख रहे हैं रो वन में सभी जगह टू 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 कॉमन आ रहा है, बाहर ले लेंगे तो ये हमारा टू आ गया बाहर, बचा क्या? ठीक है, इतनी बात आ गई समझ में। अब हम क्या करने वाले हैं, अब आर वन की जगह पे हम आर वन में से आर थ्री माइनस कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? क्योंकि जो हमको प्रूव करना है, आप देख पा रहे हैं सभी जगह एक एक एलिमेंट है, तो यहाँ पर तीन एलिमेंट हैं और बाकी जो हमारी दो रो हैं उनमें दो दो एलिमेंट हैं। तो अगर A plus B plus C में से ए और बी हट जाएगा तो सी बचेगा कि नहीं बचेगा? बचेगा ना, ठीक है। तो एक एलिमेंट अभी हम ले आते हैं, बाद में इनका जो ऑर्डर है वो हम बाद में अरेंज कर देंगे। तो देखिए आर वन में से आर थ्री माइनस, यानी ये रो वन है, इसमें से रो थ्री हम माइनस कर रहे हैं, तो आप टू एज इट इज रखिए। आर वन में से आर थ्री माइनस हो रहा है तो A plus B plus C में से ए और बी चले जाएगा तो बचेगा सिर्फ सी, बाकी आपका C plus A as it is रखिए, A plus B as it is रखिए, ठीक है। अब P plus Q plus R में से पी और क्यू चले जाएगा तो सिर्फ बचेगा आर, ठीक है। X plus Y plus Z में से एक्स और वाई चले जाएगा तो सिर्फ बचेगा जेड। तो हमने स्टार्टिंग के एलिमेंट देख लिए, देखो यहाँ पर ए और बी था, यहाँ पर भी ए बी था, हट गया। यहाँ पर पी प्लस क्यू था तो पी प्लस क्यू चले गया, माइनस करा ना हमने, तो P plus Q plus R में से पी प्लस क्यू चलेगा तो आर बचा, X plus Y plus Z में से एक्स प्लस वाई चलेगा सिर्फ जेड बचा, ठीक। बाकी हमारी सारी चीजें as it is, R plus P, P plus Q, यहाँ पर Z plus X, X plus Y, clear, ठीक है। अब आगे हम क्या कर सकते हैं, देखो यहाँ पर तो एक एक एलिमेंट आ गए हमारी पहली रो में। अब दूसरी रो और पहली रो को अगर आप देखें तो यहाँ पर ए है, यहाँ पर सी है। कहने का मतलब ये है कि रो टू में से अगर हम रो वन माइनस कर दें तो सिर्फ ए बचेगा। यहाँ, यहाँ पर भी देखो ये क्या है, आर प्लस पी, तो आर प्लस पी में से आर माइनस होगा तो यहाँ पर भी पी बचेगा, और जेड प्लस एक्स में से जेड माइनस होगा तो एक्स बचेगा। तो यहाँ पर अब हम क्या कर रहे हैं, are to में से आर वन माइनस कर रहे हैं। किसके लिए, are to के लिए, क्योंकि are to में भी एक एक एलिमेंट चाहिए। तो are to के लिए हम क्या कर रहे हैं, are to में से आर वन माइनस कर रहे हैं। तो अपना टू एज इट इज, पहली row as it is, C R Z. Row two में से रो वन माइनस कर रहे हैं तो सी प्लस ए में से सी माइनस होगा तो क्या बचेगा, ए। आर प्लस पी में से आर माइनस होगा तो बचेगा सिर्फ पी। जेड प्लस एक्स में से जेड माइनस होगा तो सिर्फ बचेगा एक्स, ठीक, क्लियर। बाकी सब कुछ as it is, A B P Q X Y, clear. तो दो रो हमारी सिंगल सिंगल एलिमेंट की आ गई। अब तीसरी रो को भी हमको करना है, तो क्या करें भाई, तो देखो ए आ चुका है, सी आ चुका है, हमको चाहिए बी, तो उसी के हिसाब से हम माइनस करेंगे, ठीक है। तो देखो अगर ए प्लस बी में से हम ए माइनस करेंगे तो हमको बी मिलेगा, पी प्लस क्यू में से पी माइनस करेंगे तब हमको यहाँ क्यू मिलेगा, और एक्स प्लस वाई में से एक्स माइनस करेंगे तब हमको यहाँ पर वाई मिलेगा, जो कि बचे हुए एलिमेंट हमको चाहिए।
ठीक है ना। देखो हमको क्या चाहिए था, ए बी सी चाहिए, तो ए आ चुका है, सी आ चुका है, बी चाहिए हमको। तो बी यहाँ पर कैसे आ सकता है, जब ए हट जाए, तो ए कैसे हट सकता है, रो थ्री में से रो टू को माइनस करके। तो कर किसके लिए रहे हैं, रो थ्री के लिए कर रहे हैं हम। रो थ्री के लिए हम क्या कर रहे हैं कि रो थ्री में से हम रो टू को माइनस कर रहे हैं, इस रो थ्री में से इस रो टू को माइनस कर रहे हैं, row one as it is. तो टू हमने लिखा, पहली रो एज इट इज लिख दो, दूसरी रो भी एज इट इज लिख दो, तीसरी रो में अप्लाई कर रहे हैं तो row three minus row two, row three minus row two, A plus B में से ए माइनस बी बचा, पी प्लस क्यू में से पी गया क्यू बचा, एक्स प्लस वाई में से एक्स गया वाई बचा। तो सिंगल सिंगल एलिमेंट आ गए। अब हम देख लेते हैं इनकी पोजीशन क्या क्या है, कहाँ कहाँ पर क्या है। तो देखिए ए पहले है, फिर पी और एक्स, तो ए पी एक्स दूसरी रो में है, लेकिन इनको चाहिए हमको पहली रो में, पहली रो में करना है। तो सबसे पहले ए पी एक्स को अगर आपको पहली रो में करना है तो सीधी सी बात है कि फर्स्ट और सेकंड रो को आपको इंटरचेंज करना होगा। तो हम क्या कर रहे हैं, रो वन और रो टू को हम इंटरचेंज कर रहे हैं, रो वन रो टू की जगह पर, रो टू रो वन की जगह पर। क्लियर कर देते हैं। और जब इंटरचेंज होता है यहाँ पर किसमें, डिटर्मिनेंट में, तो एक जो माइनस साइन होता है वो लगता है। ठीक, तो करते हैं इसको। तो रो वन और रो टू को इंटरचेंज करें तो सबसे पहले इक्वल लगा दो और माइनस लगा दो, क्योंकि ये इंटरचेंज हो रहा है तो हमने माइनस लगा दिया। ठीक है, दूसरी रो पहली रो की जगह पे ए पी एक्स और पहली रो दूसरी की जगह पे सी आर जेड, बाकी तीसरी as it is B Q Y. ठीक, तो जब हमने रो वन और रो टू दो रो को इंटरचेंज किया तो साइन चेंज होता है, तो ये प्लस के थे तो हमने माइनस लगा दिया। ठीक है, अब और क्या करना है भाई, बी क्यू वाई सेकेंड और सी आर जेड थर्ड। तो आप देखें अब ये बी थर्ड में है और सी सेकंड में है, इसको यहाँ लाना है, इसको यहाँ लाना है, मतलब दो रो को फिर से इंटरचेंज करना होगा। तो आप इस तरफ का नोट कर लीजिए, वीडियो को पॉज करके इसके आगे हम यहाँ सॉल्व करेंगे। तो जितनी ज़रूरत है हम उतना ही हटाते हैं, बस क्वेश्चन हटा देते हैं। तो देख लीजिए आप, A P X B Q Y और सी आर जेड चाहिए, टू आई गया है हमारा, है ना। तो अब हम क्या कर रहे हैं, रो टू और रो थ्री को इंटरचेंज कर रहे हैं, रो टू और रो थ्री को इंटरचेंज कर रहे हैं, तो फिर से एक माइनस लगेगा। बताया था जब मैंने ये प्रॉपर्टी समझाई थी कि दो रो को आपने एक बार इंटरचेंज किया तो एक माइनस, और अगर फिर से आप इंटरचेंज कर रहे हो तो फिर से एक माइनस लगेगा। तो इक्वल टू, देखो ऑलरेडी एक माइनस लगा हुआ है टू पे, अब इस पर फिर से एक माइनस लगाएंगे तो ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस। ठीक है, पहली row as it is A P X, यहाँ पर हम दूसरी रो को तीसरी की जगह पे, तीसरी को दूसरी जगह पे, तो सी आर जेड चला जाएगा थर्ड पे, सी आर जेड, और थर्ड वाली आ जाएगी सेकंड की जगह पे, बी क्यू वाई, ठीक है, प्लस आ गया यहाँ पे, तो ये आ गया two A P X B Q Y C R Z. तो यही तो हमको लाना था, ये आ गया हमारा R H S, hence proved, खत्म। ठीक, तो यहाँ का मुझे हटाना पड़ा क्योंकि जगह कम पड़ गई थी। ठीक है, तो समझ में आ गई बात। तो ये भी अगर नोट करना है तो वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं। बाकी आज की क्लास में इतना ही करेंगे। आज की क्लास में हमने Exercise 4.2 के पाँच क्वेश्चन कर लिए हैं और आई होप कि ये पाँचों क्वेश्चन आपको अच्छी तरीके से समझ में आए होंगे, वीडियो भी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करिए और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह के और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.